नमस्कार दोस्तों, आरती फ़ूड एंड ब्लॉग में फिर हाजिर हूँ एक नई रेसिपी के साथ। तो आज हम बनाने जाते हैं बहुत झटपट से जल्दी से बनने वाली आलू और सोयाबीन की सब्ज़ी। तो आलू और सोयाबीन को काट करके छील के अच्छे से हमने उबाल लिया है और उबाल कर अब हम लेते हैं मसाले, जिसमें अदरक, लहसुन, हरी मिर्च, टमाटर, प्याज कट करके इन्हें हमने ले लिया। अब एक मिक्सी का जार लेंगे, उसके अंदर हमने ये सारे मसाले ऐड कर दिए अदरक, लहसुन, हरी मिर्च और टमाटर। और हम कुछ अब खड़े मसाले ऐड करेंगे, जिसमें हमने लौंग, इलायची थोड़े थोड़े, क्योंकि ये चार कटोरी सब्ज़ी बना रही हूँ, और दालचीनी और तेज़पत्ता। अब सूखे मसाले में हमने लाल मिर्च पाउडर, धनिया पाउडर, हल्दी पाउडर, गरम मसाला सभी को इसी में ही हमने डाल दिया। अब हींग डालेंगे जो कि डाइजेशन के लिए बहुत अच्छी होती है। इसे पीस के थोड़ा सा पानी डालकर पीस के अच्छा सा एक पेस्ट बना लेंगे। अब हम एक लेते हैं आयरन की कढ़ाई, उसके अंदर हमने मस्टर्ड ऑयल डालकर अच्छे से गर्म कर लिया है। गरम करने के बाद हम हम डालेंगे जीरा पाउडर, जीरा, और जीरे के बाद हमने जो हमने मसाला पीसा था वो मसाला ऐड कर देंगे। तो मसाला जैसी फिफ्टी परसेंट कुक हो जाए उस, और गैस का फ्लेम आपको लो रखना है। मसाला फिफ्टी परसेंट कुक होने के बाद सोयाबीन आलू आपने बॉईल किए थे उनको ऐड कर देंगे। अब उनको आपको इसी स्टेज पर अच्छे से पकाना है, क्योंकि सोयाबीन के अंदर मसाला जाना चाहिए और अच्छे से फ्राई हो जाना चाहिए, इसलिए हमने फिफ्टी परसेंट मसाला कुक किया है। अब हम इसे लो फ्लेम पर कंटिन्यू फ्राई करते रहेंगे, जिससे क्या होगा आलू भी अच्छे से गल जाएँगे और सोयाबीन भी के अंदर अच्छे से मसाला चला जाएगा, अच्छे से फ्राई हो जाएगी। तो ये देखिए सारे इस तरीके से ये पानी जल चुका है और बिल्कुल चिपक चुका है ये सोयाबीन और आलू पर। अब आप चाहें इस तरीके से सूखी सब्ज़ी भी खा सकते हैं, टिफ़िन लंच में यूज़ कर सकते हैं, लेकिन जिसको ग्रेवी पसंद है और चावल या रोटी के साथ खाना है तो वो इसमें थोड़ा सा पानी ऐड कर लीजिए, आप जितना ग्रेवी खाना चाहते हैं। और बस आप स्वाद अनुसार एंड में नमक मैंने इसलिए डाला, इससे अंदाज़ा अच्छा हो जाता है। और अब आप नमक डालकर अच्छे से प्लेट से ढककर तकरीबन लो फ्लेम पर 10 मिनट के लिए पकाइए। तो 10 मिनट बाद अब हम चेक करते हैं हमारी सब्ज़ी। तो ये देखिए तैयार है हमारी आलू और सोयाबीन की झटपट बनकर सब्ज़ी। और दोस्तों कहना चाहूँगी, आरती फ़ूड एंड ब्लॉग पर ब्लॉग्स भी आते हैं, रेसिपी भी आती हैं, आप मुझे कमेंट कीजिए, सजेशन दीजिए। तो ये देखिए सब्ज़ी हमने सर्व करके तैयार कर दी है। इसे आप चावल के साथ खाइए, रोटी के साथ खाइए और कभी किसी टाइम बनाकर खाइए। फुल हेल्दी है ये सब्ज़ी। और वीडियो पसंद आया हो तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब कीजिए। धन्यवाद।